साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। आज की साखी का विषय है चरित्र का मोल। चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, पुरानी बात है, एक नगर में रहने वाले एक पंडित जी की ख्याति दूर दूर तक थी। पास के ही एक गांव में स्थित मंदिर के पुजारी का आकस्मिक निधन हो जाने की वजह से उन्हें वहां का पुजारी नियुक्त किया गया था। एक बार वो अपने गंतव्य की ओर जाने के लिए बस में चढ़े। उन्होंने कंडक्टर को किराए के रुपए दिए और वो अपनी सीट पर जाकर बैठ गए। कंडक्टर ने जब किराया काटकर उन्हें रुपए वापस दिए तो पंडित जी ने पाया कि कंडक्टर ने उन्हें दस रुपये ज़्यादा दे दिए हैं। पंडित जी ने सोचा कि मैं थोड़ी देर के बाद कंडक्टर को रुपए लौटा दूंगा। कुछ देर के बाद पंडित जी के मन में विचार आया कि बेवजह दस रुपए जैसी मामूली रकम को लेकर मैं परेशान हो रहा हूँ। आखिर ये बस कंपनी वाले भी तो लाखों कमाते हैं। बेहतर है कि इन रुपयों को मैं भगवान की भेंट समझकर अपने ही पास रख लूँ। पंडित जी के मन में विचार आया कि मैं तो इन रुपयों का सदुपयोग ही करूँगा। साध संगत जी, मन में चल रहे विचारों के बीच पंडित जी का गंतव्य स्थल आ गया। बस से उतरते ही पंडित जी के कदम अचानक ठिठके। उन्होंने जेब में हाथ डाला और दस रुपए का नोट कंडक्टर को देते हुए बोले, भाई तुमने मुझे किराया काटने के बाद भी दस रुपये ज़्यादा दे दिए थे। कंडक्टर मुस्कुराते हुए बोला कि क्या आप ही गांव के मंदिर के नए पुजारी हैं? पंडित जी के हामी भरने पर कंडक्टर बोला, मेरे मन में कई दिनों से आपके प्रवचन सुनने की बहुत इच्छा थी। आपको जब मैंने आज अपनी बस में देखा तो ख्याल आया कि चलो देखते हैं कि अगर मैं आपको ज़्यादा पैसे दे दूं तो आप क्या करते हैं। अब मुझे विश्वास हो गया कि आपके प्रवचनों के जैसा ही आपका आचरण है, जिससे कि सभी को सीख लेनी चाहिए। ये बोलते हुए कंडक्टर ने गाड़ी आगे बढ़ा दी। साध संगत जी, पंडित जी बस से उतरकर पसीना पसीना थे। उन्होंने हाथ जोड़कर भगवान का आभार व्यक्त किया कि हे प्रभु, आपका लाख लाख शुक्र है जो आपने आज मुझे बचा लिया। मैंने तो दस रुपयों के लालच में आपकी शिक्षाओं की बोली लगा दी थी, पर आपने सही समय पर मुझे संभलने का मौका दे दिया। साध संगत जी, कभी-कभी हम भी तुच्छ से प्रलोभन में अपने जीवन भर की चरित्र पूंजी दांव पर लगा देते हैं। ज़रा सोच कर देखिएगा कि किसी ने बिल्कुल सही लिखा है, बख्श देता है ईश्वर उनको जिसकी किस्मत खराब होती है, वो हरगिज़ नहीं बख्शे जाते जिनकी नीयत खराब होती है। साध संगत जी, चरित्र ही सबसे बड़ा गुण है। नोबेल पुरस्कार प्राप्त सर सीवी रमन भौतिक विज्ञान के बहुत ही प्रख्यात वैज्ञानिक थे। उन्हें अपने विभाग के लिए एक योग्य वैज्ञानिक की ज़रूरत थी। उन्होंने अखबारों में विज्ञापन प्रकाशित करवाया, जिसे पढ़कर उनके पास कई आवेदन आए। सर सीवी रमन ने उनमें से कुछ का चयन किया और उन्हें साक्षात्कार के लिए आमंत्रित किया। साक्षात्कार के लिए आए लोगों में एक नवयुवक था, जिसे सीवी रमन सर ने अस्वीकार कर दिया था। थोड़ी देर के बाद जब साक्षात्कार समाप्त हो गया तो रमन सर ने गौर किया कि वो नवयुवक अब भी उनके कार्यालय के आसपास घूम रहा है। वो तत्काल उसके पास पहुँचे और नाराजगी जताते हुए बोले कि जब मैंने तुम्हें अस्वीकार कर दिया है तब तुम यहाँ क्यों घूम रहे हो? यहाँ तुम्हें नौकरी नहीं मिलने वाली, जाओ अपने घर चले जाओ। साध संगत जी, तब उस युवक ने बड़ी ही विनम्रता से कहा, सर आप बिल्कुल नाराज ना हो, मुझे यहाँ आने जाने का जो किराया दिया गया था वो भूल से मेरे पास कुछ अधिक आ गया है, इसीलिए मैं ये अतिरिक्त राशि वापस लौटाने के लिए आपके कार्यालय के लिपिक को खोज रहा हूँ। सीवी रमन सर उसकी बात सुनकर बड़ा हैरान हुए। फिर कुछ सोचकर बोले, मैंने तुम्हारा चयन कर लिया है क्योंकि तुम चरित्रवान हो। हाँ, भौतिकी के ज्ञान में तुम कुछ कमज़ोर जरूर हो, जिसे मैं तुम्हें पढ़ाकर दूर कर सकता हूँ, किंतु चरित्रवान व्यक्ति पाना बहुत मुश्किल है। साध संगत जी, जिस तरह से ज्ञान प्राप्त करने में सालों लग जाते हैं, परंतु अज्ञानतावश की गई एक भूल पूरे ज्ञान को ख़त्म कर देती है। उसी तरह से चरित्र निर्माण में पूरा जीवन लग जाता है, पर उसे ध्वस्त होने में कुछ पल भी नहीं लगते। साध संगत जी, सोहन बाबू ने अपने माली रामू से कहा, अरे रामू, पहले अपना काम ख़त्म कर ले, फिर आ जाना मेरे कमरे में। वो कपड़ों का कहा था ना, मैं वो कपड़े निकाल रहा हूँ। रामू का जवाब था, जी बाबूजी। अपने कमरे में जाकर सोहन जी ने अलमारी खोली और एक के बाद एक कपड़ों का ढेर लगाना शुरू कर दिया। दीवार पर मुस्कुराती हुई उनकी पत्नी रमा की तस्वीर पर जैसे ही नजरें गई, मानो अतीत की यादें उनके सामने आ गई। उन्हें याद आया वो पल जब वो अपनी पत्नी रमा से कह रहे थे, अरे रमा तुम फिर शुरू हो गई, ये क्या है? हर दूसरे तीसरे दिन तुम अमित के कपड़े निकालकर धोने बैठ जाती हो। सच स्वीकार क्यों नहीं कर लेती कि तुम्हारा बेटा अमित वहीं विदेश में ही सेटल हो गया है, अब वो अपने देश नहीं लौटेगा। कैसे समझाऊं तुम्हें? सोहन बाबू सर पर हाथ रखते हुए बोले। उनकी पत्नी रमा ने कहा, आप परेशान क्यों होते हैं?
बेटे के कपड़े धोकर मुझे संतुष्टि मिलती है। बेदाग और एकदम खिले खिले कपड़े, इन्हें धोकर मुझे लगता है कि मैं उसके व्यक्तित्व को, उसके चरित्र को चमका रही हूँ। और हो सकता है कि जैसे कपड़ों से मैल की परत हटती है, उसी तरह से हमारे बेटे के मन पर पड़ा हुआ मैल भी धुल जाए, उसके दिल में अपने माँ पिता की छवि फिर से प्रकाशित हो जाए और वो घर लौट आए। रमा ने भीगी हुई पलकों के कोरों को पोंछते हुए कहा। सोहन बाबू ने भी कह दिया, अच्छा तो फिर मेरी तरफ से भी एक दो ब्रश और मार देना, बढ़िया टोटका है तुम्हारा। सोहन बाबू ने पत्नी का दिल रखते हुए कहा कि तभी सोहन जी को किसी की आवाज़ आई। आवाज़ थी उनके माली रामू की। अचानक रामू की पुकार से सोहन बाबू जैसे नींद से जागे। सामने रामू माली खड़ा था। सोहन बाबू ने रामू से कहा, लो ये कपड़े ले जाओ, जो तुम्हें रखने हो रख लेना, बाकी गरीबों में बांट देना। और हाँ सुनो, ये कपड़े मैले हैं, इन्हें एक बार धो लेना, क्योंकि इन कपड़ों का मैल उतारने वाली अब नहीं रही। इन्हें घिसते घिसते वो चली गई, पर मैल मैल है कि उतरता ही नहीं। साध संगत जी, सोहन बाबू ने अपनी पत्नी रमा की तस्वीर को देखते हुए कहा और फिर रामू से कहा, अच्छा वैसे एक बात बताओ, तुम्हारे बच्चे तो तुम्हारे साथ ही है ना? उनके माली रामू का जवाब था, जी हाँ बाबूजी। तब सोहन बाबू ने कहा, अच्छा तो फिर तो तुम्हें कपड़े घिसने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। ये कहते कहते सोहन बाबू की आंखें भर आई। सोहन बाबू की पत्नी रमा बेटे के कपड़ों को धोकर कपड़ों का मैल तो उतार पाए, लेकिन वो माता पिता अपने बेटे के चरित्र को नहीं चमका पाए। साध संगत जी, इंसान का चरित्र ही उसके व्यक्तित्व का सबसे बड़ा गुण होता है। अगर आज की ये साखी अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी नई साखी और नए विचारों के साथ। साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.